हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने फिर से एक नई वीडियो लेकर के आई हूँ और आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको फार्म विजिटर्स के बारे में, क्योंकि कल जो है वो फार्म विजिटर्स का इवेंट स्टार्ट होने वाला है। यानी कि आपने कैलेंडर देख लिया होगा और उसमें आपने देखा होगा कि कल टू एक्स कॉइन वाला फार्म विजिटर्स के लिए इवेंट है, जिसमें आपको फार्म पे आने वाले विजिटर्स को अगर आप जो भी चीज़ सर्व करेंगे तो आपको कॉइन जो है वो डबल मिलेंगे। तो उसी के बारे में मैं आपको आज बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो हम कैलेंडर को देख लेते हैं। देख लीजिए ये ये हमारा नया कैलेंडर आ चुका है आज का, और इसके हिसाब से मंडे को farm visitor event two X coin, Tuesday को truck order event two X coin, यानी कि आपको लगातार इस वीक में, जैसे इस पिछ अभी जो वीक गया है उसमें हमारे वाउचर वीक था एक तरीके से, इस बार हमें टू एक्स कॉइन वाला जो है वो एक तरीके से वीक हमें मिल रहा है, जिसमें ज़्यादातर जो इवेंट है वो टू एक्स कॉइन से रिलेटेड हैं। तो मंडे और ट्यूसडे को तो है ही। इसके बाद आप देख सकते हैं production building booster boost event मिलेगा, यानी कि हमारी प्रोडक्शन मशीन्स जो हैं, कोई सी भी तीन रैंडमली थ्री जो हैं, जो आपको उसमें उस दिन इवेंट वाले दिन दिख जाएंगी, वो थ्री जो मशीन्स होंगी वो ट्वेंटी परसेंट फास्टर वर्क करेंगी। इसी तरीके से ट्यूसडे को स्पिन the wheel, Friday को टाउन विजिटर्स से हमें टू एक्स कॉइन मिलेंगे और सैटरडे को दिन हमें फिशिंग प्रोडक्ट बूस्ट इवेंट मिलेगा, जिस दिन जो कि हमें लॉबस्टर पूल और ल्योर मेकर, इससे हमें थर्टी परसेंट हमें बूस्ट होगा। यानी कि तो ये मैंने आपको कैलेंडर की पूरी जानकारी दे दी है कि इस तरीके से ये कैलेंडर है। अब चलिए हम सबसे पहले टाउन visitor इवेंट आने, अरे सॉरी, फार्म visitor इवेंट आने वाला है, तो मैं उसकी आपको एक सिंपल सी इन्फॉर्मेशन पहले दे देती हूँ कि ये कैरेक्टर्स जो होते हैं, ये जो होते हैं वो एनपीसी होते हैं, यानी कि नॉन प्लेयर कैरेक्टर्स होते हैं, जो कि हमारे पास आते हैं और हमसे सामान ले जाते हैं। उसके बदले में वो हमें एक्सपी भी देते हैं और कॉइन भी देते हैं। ये हमारे साथ लेवल टू के ऊपर जो है वो अनलॉक हो जाते हैं। ये पांच तरह के विजिटर्स होते हैं। एक तो होता है ग्रेग, जो कि आपको दिख रहा है अभी इस समय मेरे फार्म के ऊपर, आप देख रहे हैं रेड कलर की मैरून सी शर्ट में जो खड़ा हुआ है। दूसरे होता है जॉन, एक मैरी, फिर चौथे नंबर पर माइक और पांचवें नंबर पर है टिली। माइक जो है, जो कि एक मिल का मालिक है और फार्म के फार्म को विजिट करने वाला सबसे पहला व्यक्ति, यानी कि जैसे ही हमारा फार्म बनता है उसके बाद वो विजिट करने वाला सबसे पहला व्यक्ति माइक होता है। दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो वो है ग्रेग, जो कि एक स्पेशल कस्टमर है और हम सभी प्लेयर्स का, जो भी हम हेडे खेलते हैं उन सभी का सबसे पहला फ्रेंड भी है। और इसकी एक खूबी सबसे बड़ी ये भी आपने देखा होगा कि इसकी शॉप से हम हमें बहुत सस्ता सामान मिलता है और ये एक लंबर जैक के रूप में भी काम करता है और लंबर जैक के रूप में ये काम करता है वो लेवल 25 के ऊपर करता है। लंबर जैक के ऊपर मैंने आपको एक बार पहले भी वीडियो बना करके सेंड कर रखी है, अगर आप चाहें तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। यानी कि लंबर जैक यानी कि वुड कटिंग का काम, बुशेस कटिंग का काम भी ये करता है। अब हम बात करते हैं कि आपने देखा होगा कि जब भी ये लोग आते हैं विजिटर्स, तो ये आपने देखा, ये देखिए सामान मांग रहे हैं, जैसे ये मांग रही है। अब देखिए मैंने इसका देखा कि क्या मांग रही है, तो ये मांग रही है मुझसे दो चिली पिज़्ज़ा। अब आप देख सकते हैं इसमें तीन ऑप्शन है, yes here you go, no sorry, wait a moment. अगर मैं इसको यस कर देती हूँ तो मुझे ये पिज़्ज़ा देने पड़ेंगे। अगर मैं इसको नो कर देती हूँ तो देखिए मैं इसको नो कर देती हूँ तो ये चली जाएगी। और तीसरा अगर मैं इसको वेट ए मोमेंट कर देती हूँ तो ये तब तक खड़ी रहेगी जब तक कि मैं ऊपर के ये दो ऑप्शन जो हैं यस here you go या नो सॉरी में से कोई एक ऑप्शन इसको वापस से न दूंगी तब तक ये यहीं पे खड़ी रहेगी। तो चलिए मैं इसको नो सॉरी कर देती हूँ। अब ग्रेग का भी मैं आपको दिखाती हूँ। ग्रेग मेरे से 130 स्ट्रॉबेरी मांग रहा है। मेरे पास टोटल 318 स्ट्रॉबेरी हैं। अब इसके बारे में भी मैं आपको बता देती हूँ। एक तो मैंने आपको जब बेसिक जानकारी दे रही हूँ तो एक आपको आपने देखा होगा कि ग्रेग इस समय महरून शर्ट में खड़ा हुआ है, पर जब भी सर्दी आती है तो ग्रेग एक रेड कलर के स्कार्फ में जो है वो दिखता है। इसी तरीके से सर्दियों के टाइम पे ही माइक और टिली जो होते हैं वो सेंटा वाली हैट पहनते हैं और जॉन जो है वो एक हुडी कैप पहनती है, जबकि मैरी जो है वो बो लगी हुई एक कैप हैट पहनती है और उसके ऊपर एक लंबा सा जो है वो समर कोट, अरे विंटर कोट जो है वो ये पहनती है। तो ये तो मैंने आपको एक बेसिक सी जानकारी दे दी। अब क्योंकि कल जो है वो टू एक्स कॉइन वाला इवेंट आने वाला है फार्म विजिटर्स के साथ में, तो हम सबसे उसी के बारे में बात कर लेते हैं कि ये हमसे क्या-क्या चीज़ें ले जाते हैं और क्या-क्या चीज़ें नहीं ले जाते हैं। तो इसी के बारे में हम सबसे पहले बात करते हैं। तो विजिटर्स जो होते हैं वो हमेशा सिंगल टाइप की क्रॉप या प्रोडक्ट मांगते हैं। जैसे कि आपने देखा ये सिर्फ स्ट्रॉबेरी ही मांग रहा है। इससे पहले जो थी वो उसने मुझे सिर्फ आपने देखा होगा चिली पॉपकॉर्न ही मांगा था। यानी कि दो तरह की कोई चीज़ें एक साथ नहीं मांगते कि आप मुझे 150 जो है वो वीट दे दीजिए एंड हंड्रेड या 50 जो है वो आप मुझे वो कॉर्न दे दीजिए, ऐसा कुछ नहीं मांगते। कोई एक ही तरह का प्रोडक्ट ये एक बार में मांगते हैं, अलग-अलग तरह की चीज़ें नहीं मांगते हैं। दूसरी बात, ये कभी भी एक्सपेंशन आइटम या अपग्रेड टूल्स नहीं मांगते हैं। इसके साथ ही ये लोग हनी कॉम्ब, मेटल बार, ज्वेलरी या एनिमल्स का फूड वगैरह इस तरह की चीज़ें भी ये लोग कभी भी नहीं मांगते हैं। तो ये चीज़ें आप ये मान के चलिए कि ये आपसे कल बिल्कुल भी नहीं मांगने वाले हैं। ये वही सामान मांगते हैं और ये जो सामान मांगते हैं उसकी बेसिक प्राइस वैसे तो अगर जैसे इस सिंपल वे में अगर हम अभी देखें तो आप देखिए वन हंड्रेड थर्टी स्ट्रॉबेरी ये तीन हज़ार चार सौ रुपये में मेरे से अट्ठावन रुपये में मांग रहा है, जो कि बहुत कम है। आप समझ सकते हैं कि अगर हम पाँच सौ रुपये में मिनिमम भी बेचूँ स्ट्रॉबेरी तो हंड्रेड स्ट्रॉबेरी की वैल्यू ही पाँच हज़ार हो जाती है है ना? तो ये तो तीस और एक्स्ट्रा मांग रहा है तो ये लोग जो होते हैं नॉर्मल डेज़ में उसकी वैल्यू काफ़ी कम देते हैं हमें, जो भी प्रोडक्ट लेते हैं उसकी वैल्यू कम देते हैं। तो अगर आप चाहें तो इसको दें, न चाहें तो आप इसको मना कर सकते हैं। पर जब टू एक्स कॉइन वाला इवेंट आता है तब हम ये हमें अच्छी वैल्यू देते हैं। विजिटर्स आपसे वही सामान, अब सबसे बड़ी बात यह है कि कल ये किस किस तरह के सामान मांगेंगे, तो ये ज़्यादातर वही सामान मांगते हैं जो कि या तो आपके पास बहुत ज़्यादा हो या बहुत ही कम हो। यानी कि जो बहुत ज़्यादा सामान होगा उसमें से फिफ्टी परसेंट सामान ये आपसे एक बार में डिमांड कर सकते हैं। ये मान के चलिए कि अगर आपके पास सात सौ गेहूँ हैं तो ये उसका फिफ्टी परसेंट यानी कि थ्री फिफ्टी वीट जो है वो आपसे डिमांड कर सकते हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा कि अपने सा, साइलो में इतना सामान रखिए कि ये उसी उसी चीज़ की डिमांड रखिए। और अगर आप चाहते हैं कि जैसे मैं वीट ही वीट सेल करूँ तो आप वीट को इतना ज़्यादा साइलो में भर के रखिए कि बार बार आपसे वीट की डिमांड करें। यानी कि हम अपने हिसाब से इनको, इनकी डिमांड जो है वो अपने हिसाब से रखवा सकते हैं, क्योंकि जो हमारे साइलो और बांड में होगा वही चीज़ की ये डिमांड करेंगे। इसके अलावा जो चीज़ हमारे पास न के बराबर है उसकी भी डिमांड ये कर सकते हैं। अगर आप किसी चीज़ को अगर बेच देंगे तो ये आपसे नहीं मांगेंगे। जैसे कि अगर एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताऊं कि मेरे पास सोलह ब्रेड थी, तो अगर जब तक मेरे पास सोलह ब्रेड है तो ये मेरे से मांगने के लिए आएंगे, अपनी डिमांड रखेंगे कि हमें टेन ब्रेड दे दो या ट्वेल्व दे दो या फोर्टीन दे दो। पर अगर उस सोलह ब्रेड में से मैं अगर दस ब्रेड मेरी रोड साइड शॉप के ऊपर जा कर के सेल कर देती हूँ तो उसके बाद ये आकर के उस चीज़ की डिमांड करना बंद कर देंगे। तो आप इस चीज़ को, आप इसको अपने फ़ायदे के लिए उठा सकते हैं कि अगर कोई चीज़ आपके पास जैसे कम है तो उसको और थोड़ा सा आप कम कर लीजिए तो ये आपसे उस चीज़ की डिमांड बिल्कुल ही बंद कर देंगे। तो ये चीज़ें आप कल ध्यान रख करके कल का जो टू एक्स कॉइन वाला जो इवेंट है उसको आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। ये आपसे एक्स सौ और इसके अलावा माइनिंग और लैंड क्लियरिंग टूल्स मांग सकते हैं, ये आप रखिएगा, यानी कि एक्स वगैरह ये चीज़ें भी ये मांगेंगे। बेकरी प्रोडक्ट मांगते हैं ये लोग, जूसेस वगैरह भी मांगते हैं बहुत सी बार। तो ये सारी चीज़ें आप रेडी रखिएगा ताकि आपको कल ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you.